Hello everyone, welcome to Shine Academy. इस वीडियो में हम लोग स्टार्ट करने वाले हैं exercise 12.2 और उससे पहले की थ्योरी और एग्जांपल्स। अगर आपने exercise 12.1 का वीडियो नहीं देखा है तो मैं बोलूँगा कि एक बार आप पहले वो वाला वीडियो देख लीजिए, जिससे कि ये वीडियो आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा। Exercise 12.2 में हमको स्टार्ट करना है applications of Heron's formula in finding areas of quadrilaterals. तो जैसा कि आप सभी को मालूम होगा कि क्वाड्रिलेटरल एक फोर साइड का फिगर होता है। अब मान लीजिए हमारे पास एक इस तरीके से कोई भी क्वाड्रिलेटरल है जो कि कैसा भी हो सकता है। अब हमने इस क्वाड्रिलेटरल को नाम दे दिया ए बी सी डी, और मान लीजिए कि हमको इसकी ये वाली साइड मालूम है 12 सेंटीमीटर की है, इसकी ये वाली साइड हमको मालूम है 13 सेंटीमीटर की है, और इसका हमको एक डायगोनल भी मालूम है जो कि मान लीजिए 15 सेंटीमीटर का है। इसके अलावा मान लो ये वाली साइड भी 13 सेंटीमीटर की है और ये वाली साइड भी 12 सेंटीमीटर की है। तो आपको दिख रहा होगा कि ये एक फिगर कैसा है, पैरेललोग्राम का फिगर है। अब इसमें हमको मान लो एरिया ऑफ पैरेललोग्राम फाइंड करना रहता तो हम क्या कर सकते हैं, हमने पिछली एक्सरसाइज में पढ़ा था कि अगर हमको किसी भी ट्रायंगल की तीन साइड मालूम हो तो हम heron's formula की मदद से उसका एरिया निकाल सकते हैं। तो आप मुझे बताओ कि क्या आप इस वाले ट्रायंगल का एरिया फाइंड कर सकते हो? बिल्कुल कर सकते हैं। हमको तीन साइड मालूम है, कौन कौन सी, एक तो 15 है, एक 13 है और एक 12 है। तो सेमी पेरीमीटर निकाल के और उसका एरिया हम फॉर्मूले में वैल्यू पुट करके निकाल सकते हैं। और इसी तरीके से आप सेम तरीके से ये वाला एरिया भी निकाल सकते हो। तो आप दोनों एरिया को अगर ऐड कर दोगे तो आपका एरिया ऑफ पैरेललोग्राम निकल जाएगा। बस इसी चीज को हमको इस पूरी एक्सरसाइज में लगाना है। हमको बस जो भी फिगर दिया है उसको अलग-अलग ट्रायंगल्स में ब्रेक करना रहेगा और एक बार हम उनको ब्रेक कर लेंगे तो हम देखेंगे कि क्या हमको उनकी तीनों साइड्स मालूम है। अगर हमको तीनों साइड्स मालूम है तो हम उसका एरिया फाइंड कर लेंगे और अलग-अलग ट्रायंगल्स का एरिया ऐड करने से हम पूरे फिगर का एरिया निकाल लेंगे। तो अब हम इसके सीधे एग्जाम्पल देख लेते हैं। एग्जाम्पल 4 में हमको बोल रहा है कि एक कमला नाम की कोई लेडी है जिसके पास एक ट्रायंगुलर फील्ड है। अब जो ट्रायंगुलर फील्ड है उसकी साइड्स हमको दे रखी है 240 मीटर, 200 मीटर और 360 मीटर। और जो ट्रायंगुलर फील्ड है उसमें कमला वीट उगाती है, ये सवाल में उसने हमको दे रखा है। अब हमको क्या करना रहेगा, सबसे पहले हम एक ट्रायंगल बनाएंगे जिसकी साइड्स 240 मीटर, 200 मीटर और 360 मीटर की होंगी। अब अगली लाइन देखते हैं। अगली लाइन में उसने बोला है कि उसके पास एक और ट्रायंगुलर फील्ड है जिसकी डायमेंशन है 240 मीटर, 320 मीटर और 400 मीटर। और साथ ही साथ उसने एक और लाइन बोली है कि वो जो फील्ड है वो adjacent to the previous field है। अब एडजेसेंट का मतलब होता है उसके साइड से। इसका मतलब ये जो दोनों ट्रायंगुलर फील्ड है वो एक दूसरे से कनेक्टेड है और आपको दिख रहा होगा कि अगर ये दोनों एक दूसरे से कनेक्टेड है तो इनकी जो कॉमन साइड होगी वो 240 मीटर वाली साइड हो जाएगी। तो इसका फिगर किस तरीके से बनेगा आप यहाँ पे देख सकते हो।
यहाँ पे आपको दिख रहा होगा कि एक ट्रायंगुलर फील्ड इसने इस तरीके से ले रखी है और आप देखो कि ये जो 240 वाली साइड है ये आपको यहाँ पे कॉमन दिख रही है और उसके साथ फिर ये दूसरी वाली फील्ड यहाँ पे ट्रायंगुलर इस तरीके से बना रखी है। आगे सवाल में उसने बोला है कि ये जो दूसरी फील्ड है उसमें वो पोटैटोस और ओनियंस को ग्रो करना चाहती है। फिर इसमें उसने बोला है कि ये जो सेकंड वाली फील्ड है क्योंकि वो उसमें पोटैटोस और ओनियंस दोनों उगाना चाहती है तो उसने क्या किया, सबसे बड़ी वाली जो साइड है उसके मिड पॉइंट से एक लाइन ड्रॉ कर दी जिससे कि जो फील्ड है वो आधे आधे में बट गई। इसका क्या मतलब है मैं आपको समझा देता हूँ। यहाँ पे आप देख रहे हो कि ये जो सेकंड वाली जो फील्ड है इसमें उसने क्या किया कि लॉन्गेस्ट साइड के मिड पॉइंट को, लॉन्गेस्ट साइड कौन सी है, एडी, 400 मीटर की है, इसलिए वो लॉन्गेस्ट हो गई, सबसे बड़ी। तो इसने क्या किया कि सबसे लंबी जो साइड है उस पर मिड पॉइंट को सी से ज्वाइन कर दिया, तो आप देख रहे हो यहाँ पे ई सी बना दिया। उससे क्या होगा कि ये जो ट्रायंगल आपको दिख रहा है ए ई सी, ये जो ये वाला ट्रायंगल है और ये वाला जो ट्रायंगल है वो दोनों सेम एरिया के हो जाएंगे। अब हमको सवाल में बताना क्या है, हमको सवाल में बताना है कि उसके पास टोटल कितना एरिया है जो कि वीट के लिए इस्तेमाल करेगी, वो पोटैटोस के लिए इस्तेमाल करेगी और ओनियंस के लिए इस्तेमाल करेगी। कुल मिला के हमको इसका एरिया फाइंड करना है, वीट का अलग से, पोटैटो का अलग से और ओनियन का अलग से। तो अब हम इसका एरिया फाइंड करने की कोशिश करते हैं। हम इसका पहले फिगर देख लेते हैं। तो यहाँ पे आपको दिख रहा है कि इस वाले क्वेश्चन का फिगर इस तरीके से हमने बना लिया है और यहाँ पे उसने बताया कि इस वाले में वो वीट उगाना चाहती है, हम मान लेते हैं इस वाले में वो पोटैटो उगाएगी और इस वाले में ओनियन। अब बात करते हैं कि वीट के लिए कितना एरिया हमारे पास रहेगा। तो आप देख सकते हैं कि हमको इन तीनों साइड्स की वैल्यू मालूम है, तो हम क्या करेंगे, area of triangle A C B easily निकाल सकते हैं। तो area of triangle A C B कितना आ जाएगा हमारे पास, root under S, S minus A, S minus B और एस माइनस सी। ये जो heron's formula है वो हम पहले पढ़ चुके हैं। तो अब यहाँ से हम पहले एस निकाल लेंगे। एस होता था सेमी पेरीमीटर, यानी कि A plus B plus C by two, तो two forty plus three sixty plus two hundred by two, तो ये कितना आ गया, थ्री सिक्सटी में अगर फोर्टी जोड़े तो आ गया फोर हंड्रेड, फोर हंड्रेड और टू हंड्रेड, सिक्स हंड्रेड और टू हंड्रेड, एट हंड्रेड, तो एट हंड्रेड बाय टू और इसको काट देंगे तो ये कितना आ जाएगा फोर हंड्रेड, यानी कि एस हमारे पास फोर हंड्रेड आ गया। तो इसके लिए अब हम क्या करेंगे, ये वैल्यूज पुट कर देंगे। तो यहाँ पे कितना आएगा फोर हंड्रेड, अंदर आएगा फोर हंड्रेड माइनस ए, तो आप देखो यहाँ पे हमने ए को टू फोर्टी मान रखा है तो यहाँ पे हमने टू फोर्टी लिख दिया। फिर आएगा फोर हंड्रेड माइनस बी, तो हमने बी को थ्री सिक्सटी मान रखा है तो यहाँ पे थ्री सिक्सटी आ गया। इसी तरीके से फोर हंड्रेड माइनस ये वाली वैल्यू है सी की, तो यहाँ पे हमने माइनस टू हंड्रेड कर दिया। तो ये वैल्यू टोटल कितनी आ जाएगी फिर हमारे पास, फोर हंड्रेड का तो फोर हंड्रेड ही बचेगा, यहाँ से कितना बचेगा four hundred minus two forty is one sixty, तो ये वन सिक्सटी आ गया। और four hundred minus three sixty is forty, तो ये फोर्टी आ गया। और ये आ गया four hundred minus two hundred, two hundred आ गया।
अब इसको हम सॉल्व कर लेंगे तो आपको मालूम होगा कि 400 जो होता है वो 20 का स्क्वायर होता है, तो इसके लिए ये जो वैल्यू है वो बाहर कितनी आ जाएगी, 20 आ जाएगी। तो यहाँ पे हमने डायरेक्ट लिख दिया 20। 160 को हम लोग लिख सकते हैं 16 इंटू टेन, तो आपको मालूम है कि 16 का रूट 4 होता है, इसीलिए बाहर कितना आ जाएगा, 4 आ जाएगा और 10 अंदर ही रह गया। इसी तरीके से हम 40 को लिख सकते हैं 4 इंटू टेन, तो 4 का रूट होता है 2, इसलिए 2 बाहर आ गया, 10 अंदर रह जाएगा। और 200 को हम लिख सकते हैं 2 इंटू हंड्रेड, तो 100 का जो रूट होता है वो होता है 10, तो 10 बाहर आ गया। तो यहाँ से हमको समझ में आया कि इधर से 10 अंदर रह गया, इधर से 10 अंदर रह गया और इधर से 2 अंदर रह गया, बाकी सब बाहर आ चुका है। तो इसको हम लिख लेंगे रूट के अंदर। तो रूट के अंदर कितना आ गया हमारे पास, 10 इंटू टेन इंटू टू। तो आपको दिख रहा होगा कि 20 इंटू फोर कितना हो जाएगा, 180, और 180 into two one sixty, one sixty into ten is 1600। और रूट के अंदर आप देख सकते हो कि ये एक 10 है और ये एक 10 है, तो एक 10 बाहर आ जाएगा, क्योंकि रूट के अंदर जब पेयर बनता है तो वो पेयर बाहर आ जाता है। तो एक 10 बाहर आ गया, तो ये मल्टीप्लाई कितना हो गया 16,000 और अंदर कितना आ गया रूट टू। तो ये कितना हो गया हमारा आंसर हो गया मीटर स्क्वायर में, यानी कि एरिया ऑफ वीट कितना आ जाएगा 16,000 रूट टू मीटर स्क्वायर। क्वेश्चन में उसने हमसे बोल रखा है कि 1 hectare is equal to 10,000 metre square होता है, तो हमारे पास कितना आ रहा है 16,000 रूट टू मीटर स्क्वायर आंसर आ रहा है। इसको हम 10,000 से अगर डिवाइड कर देंगे तो हमारे पास कितना बनेगा, हेक्टेयर में आंसर आ जाएगा। तो ये कितना आ गया, इससे कट गया, इससे कट गया, ये और ये इससे कट गया, तो ये आ गया हमारे पास 1.6 रूट टू हेक्टेयर का वीट के लिए हमारे पास एरिया आ जाएगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हो अब उसने रूट टू का मल्टीप्लाई कर दिया 1.6 में, तो रूट टू की वैल्यू होती है 1.732। अगर आप 1.6 को इसमें मल्टीप्लाई कर दोगे तो आपका आंसर भी इतना आ जाएगा, जो कि आ रहा है 2.26 हेक्टेयर्स अप्रोक्सीमेटली। अब सेम इसी लॉजिक से हम ऑनियन के लिए और पोटैटो के लिए एरिया निकाल लेंगे। तो आप देख सकते हो कि उसने ये सॉल्व किया हुआ है। अब आप इसको यहाँ से देख सकते हो easily. Area of triangle ACD यानी कि ए, सी और डी ये उसने निकाला है। एरिया ऑफ ट्रायंगल ACD के लिए हमारे पास ये वाली साइड गिवन है, ये वाली साइड गिवन है और ये वाली साइड गिवन है। अगर तीनों साइड मालूम है तो उसने सबसे पहले एस निकाला और वैल्यू में पुट कर दिया, तो आंसर आ गया 38400 और उसको 10,000 से डिवाइड करके 3.84 हेक्टेयर्स हमारा टोटल एरिया आ गया ACD का। और इस एरिया को अगर हम डिवाइड बाय 2 कर देंगे तो आप देख सकते हो कि पोटैटो और ओनियन दोनों का एरिया हमारे पास निकल जाएगा, इसीलिए उसने यहाँ पे डिवाइड बाय 2 कर रखा है। तो इस तरीके से एग्जाम्पल नंबर 4 हो चुका है। आई होप कि आपको अच्छे से समझ में आया हो। अब हम बढ़ते हैं एग्जाम्पल 5 की तरफ।
एग्जाम्पल फाइव में हमको बोल रहा है कि एक स्कूल के स्टूडेंट ने क्लीनलीनेस कैंपेन चलाया जिसमें उन्होंने दो ग्रुप बनाए और जो एक ग्रुप था वो ए बी, बी सी और सी ए के अलोंग मूव किया, यानी कि ए बी, बी सी और सी ए के अलोंग मूव किया। दूसरा जो ग्रुप था वो ए सी, सी डी और डी ए, यानी कि ए सी, सी डी और डी ए इसके अलोंग मूव किया। और फिर उन्होंने ये जो एरिया आप देख रहे हैं इनको एक ग्रुप ने क्लीन किया है और ये जो दूसरा एरिया है उसको दूसरे ग्रुप ने क्लीन किया है। तो हमको बताना है कि कौन से ग्रुप ने कितना एरिया क्लीन किया है, यानी कि सीधे सीधे हमको एरिया ऑफ ट्रायंगल फाइंड करना है। और हमको एक और चीज गिवन है कि ए बी की वैल्यू 9 मीटर है, बी सी की 40, सी डी की 15, डी ए की 28 मीटर और साथ ही साथ एंगल बी आपको दिख रहा होगा 90 डिग्री का उसने हमको दे रखा है। तो इस सारी इंफॉर्मेशन से हमको ये सवाल सॉल्व करना है। तो आपको दिख रहा होगा कि ये जो ए बी सी ट्रायंगल है वो एक राइट एंगल ट्रायंगल है। तो area of right angle triangle तो हम इजीली निकाल सकते हैं, कैसे, height into base into half से। तो यहाँ पे कितना आ जाएगा, half into base into height, और आपको दिख रहा होगा इसकी बेस कितनी है, 40 मीटर की बेस है और हाइट है 9 मीटर की। तो आंसर आ जाएगा हाफ इंटू 40 इंटू 9 और ये कितना हो गया, 20 टाइम्स कटेगा तो ये हो जाएगा 180 मीटर स्क्वायर। अब यहाँ से हमको क्या करना है कि area of triangle A D C निकालना है। आपको दिख रहा होगा कि area of triangle A D C के लिए हमको ए सी की लेंथ नहीं मालूम, बट हमको इतना मालूम है कि ट्रायंगल ए बी सी एक राइट एंगल ट्रायंगल है, जो ए सी है वो इसकी हाइपोटेनियस है। तो हम क्या करेंगे, पाइथागोरस लगा देंगे और पाइथागोरस से हम ए सी की वैल्यू निकाल लेंगे। तो हम मान लेते हैं कि ए सी की वैल्यू एक्स है, तो पाइथागोरस क्या कहती है कि परपेंडिकुलर का स्क्वायर प्लस बेस का square is equal to hypotenuse का स्क्वायर। तो यहाँ से हमारे पास क्या आ गया, परपेंडिकुलर यानी कि 9 का स्क्वायर और बेस यानी कि 40 का square is equal to H square. अब इसको हम सॉल्व कर लेंगे तो यहाँ पे आप देख रहे हो इसने सॉल्व करके दिखाया है, ये आ गया 41 मीटर। तो ये वैल्यू हमने सॉल्व करके निकाल ली, 41 मीटर की आ गई है। एक बार हमारे पास एसी आ गया तो अब आप देख सकते हैं कि हमारे पास इस ट्रायंगल की तीनों साइड आ गई है। इसमें हम heron's formula लगा के इसका एरिया ऑफ ट्रायंगल इजीली निकाल सकते हैं। तो उसके लिए हम क्या करेंगे, सेमी पेरीमीटर निकालेंगे, वो कितना हो जाएगा 41 प्लस 15 प्लस 28 डिवाइडेड बाय 2, और ये कितना आ गया 41 और 15 हो जाएगा 56, 56 और 8 64, 64 और 20 84 बाय 2, ये आ गया 42 मीटर का। अब इसके बाद area of triangle Heron's formula से कितना आ जाएगा, तो area of triangle A C D will be root under S into S minus A, तो एस हो जाएगा 42, एस माइनस ए यानी कि 42 माइनस 41, हमने ए को 41 मान लिया, एस माइनस बी यानी कि 42 माइनस फिफ्टीन हमने बी को 15 मान लिया, और एस माइनस सी यानी कि 42 माइनस ट्वेंटी एट हमने सी को 28 मान लिया। ये कितना आ गया रूट के अंदर 42, यहाँ से कितना आ जाएगा 1, और यहाँ से कितना आ जाएगा तो ट्वेंटी फाइव और टू ट्वेंटी सेवन, और यहाँ से आ जाएगा हमारे पास 14। अब हम इनके फैक्टर्स में इनको ब्रेक कर लेंगे, तो 42 को हम लिख सकते हैं 14 इंटू थ्री और ये हो जाएगा two into three into seven. तो यहाँ पे हमने लिख दिया two into three into seven, और ट्वेंटी सेवन की जगह हम लिख सकते हैं three into three into three, क्योंकि वो थ्री का क्यूब होता है, और 14 को लिख सकते हैं टू इंटू सेवन। अब यहाँ पे आप देख सकते हो कि टू हमारे पास कितनी बार आया, एक बार यहाँ से और एक बार यहाँ से, तो रूट के बाद टू आ जाएगा एक बार, क्योंकि उसका पेयर बन गया। इसी तरीके से थ्री के बारे में हम देखते हैं तो एक बार यहाँ पे, एक बार यहाँ पे, एक बार यहाँ पे, और टोटल चार बार थ्री आ रहा है, इसलिए रूट के बाहर दो बार थ्री आ जाएगा। और सेवन की बात करें तो वो भी दो बार आ रहा है, तो एक बार रूट के बाहर सेवन आ जाएगा। तो ये वैल्यू सॉल्व होकर कितनी आ जाएगी, तो आप देख सकते हैं टू थ्री जा सिक्स और ये आ गया ट्वेंटी वन, और ट्वेंटी वन इंटू सिक्स कितना हो जाएगा, that will be one twenty six metre square. तो यहाँ से हमको साफ समझ में आ गया कि दो एरिया इस तरीके से हमने निकाल दिए कि ये जो एरिया ऑफ ट्रायंगल ABC है वो किससे ज्यादा है, एरिया ऑफ ट्रायंगल ACD से, और उसने पूछा है बाय हाउ मच, तो आप देख सकते हो 180 में से 126 माइनस कर देंगे तो ये कितना आ जाएगा 54 मीटर स्क्वायर से ये एरिया ज्यादा है। तो इस तरीके से एग्जाम्पल फाइव हो चुका है। अब हम बढ़ते हैं एग्जाम्पल सिक्स की तरफ। एग्जाम्पल सिक्स में बोल रहा है कि सान्या नाम की एक लेडी है जिसके पास एक पीस ऑफ लैंड है जो कि रोम्बस के शेप में है। अब जो लेडी है वो ये चाहती है कि उसकी जो लड़की है और उसका जो लड़का है वो उस लैंड पे काम करे और अलग-अलग क्रॉप्स उगाए। इसीलिए सान्या ने क्या किया कि जो लैंड है उसको दो बराबर पार्ट्स में डिवाइड कर दिया। आगे उसने बोला है कि पेरीमीटर ऑफ लैंड 400 मीटर है, यह उसने हमको बता रखा है, और उसके डायगोनल की एक डायगोनल की वैल्यू है 160 मीटर, दूसरे डायगोनल की वैल्यू हमको यहाँ पे गिवन नहीं। अब इस तरीके के सवाल को करने के लिए सबसे पहले तो आपको मालूम होना चाहिए कि रोम्बस किसे कहते थे। तो रोम्बस कहते हैं ऐसे फिगर को जिसकी चारों साइड बराबर हो। अगर चारों साइड बराबर हैं तो एक साइड को अगर हमने x बोल दिया तो चार साइड का पेरीमीटर कितना आएगा, x plus x plus x, क्योंकि पेरीमीटर होता है सम ऑफ ऑल साइड्स, और वो हमको कितना दे रखा है, 400 मीटर दे रखा है। तो 4x की वैल्यू कितनी आ गई, 400 आ गई। यहाँ से x की वैल्यू कितनी आ जाएगी, 400 बाय फोर, इसीलिए x की वैल्यू कितनी आ गई, 100 मीटर।
तो इसका मतलब ये जो फिगर है उसमें एक साइड 100 मीटर की है और एक डायगोनल उसने हमको दे रखा है, तो हमने एक डायगोनल ऐसा बना लिया। अब आप देख सकते हो कि हम इस वाले ट्रायंगल का एरिया इजीली निकाल सकते हैं। तो heron's formula की मदद से वो एरिया हम निकाल सकते हैं। यहाँ पे उसने सेमी पेरीमीटर निकाला है और सारी वैल्यूज पुट करने के बाद एरिया इस तरीके से आ गया। और आपको दिख रहा होगा कि इस ट्रायंगल की साइड्स और इस ट्रायंगल की साइड सेम है, इसके लिए ये एरिया और ये एरिया कैसा आएगा, सेम। इसलिए हमने एक बार 4800 मीटर स्क्वायर निकाल के बोल दिया कि दूसरे ट्रायंगल का भी एरिया इतना ही आएगा। इस तरीके से एग्जाम्पल नंबर 6 हो जाएगा, आप यहाँ पे देख सकते हैं। इसी एग्जाम्पल को हम दूसरे तरीके से भी सॉल्व कर सकते हैं। हमको मालूम है जो रोम्बस होता है उसके डायगोनल्स एक दूसरे को परपेंडिकुलरली बाइसेक्ट करते हैं। इसका मतलब वो एक दूसरे को आधे आधे में भी कट करते हैं और वो एक दूसरे के 90 डिग्री पर भी होते हैं। इसीलिए आप देख रहे हैं कि ये पूरा एक डायगोनल है और दूसरा डायगोनल इस तरीके से ए से लेके सी तक ज्वाइन होगा। और हमने देखा कि ये जो ई सी है उसने ये वाले डायगोनल को आधे आधे में बांट दिया है, इसीलिए यहाँ पे आप देख पा रहे हैं कि ये जो लेंथ है वो 80 मीटर की आ गई है और परपेंडिकुलरली बाइसेक्ट करता है, इसके लिए ये एंगल 90 डिग्री का हो चुका है। अब आपको मालूम है कि ये 80 का है और ये 100 मीटर की साइड है, हम पहले ही देख चुके हैं। तो फिर क्या किया हमने, पाइथागोरस लगा के ईसी की वैल्यू फाइंड कर ली। यहाँ पे आप देख रहे हैं पाइथागोरस इस तरीके से लगा सकते हैं। पाइथागोरस लगा के ईसी की वैल्यू 60 मीटर आ गई। फिर आप देख सकते हैं कि इस पूरे ट्रायंगल का एरिया यानी कि BCD का एरिया कितना आ जाएगा, half into base into height, जिसमें कि बेस 160 का हो जाएगा और हाइट हमने निकाली अभी अभी 60 की है। तो उस तरीके से भी हमारा आंसर वापस से कितना आ गया, 4800 मीटर स्क्वायर। तो इस तरीके से एग्जाम्पल हो चुका है। अब हम बढ़ते हैं एक्सरसाइज 12.2 की तरफ। क्वेश्चन नंबर 1 में हमको दे रखा है कि एक पार्क है जो कि क्वाड्रिलेटरल की शेप में है और क्वाड्रिलेटरल का नाम है ABCD। इसने हमसे बोला है कि एंगल सी की वैल्यू 90 डिग्री है, इसलिए आप यहाँ पे देख रहे हैं मैंने ये वाला एंगल 90 डिग्री का बना दिया है। AB की वैल्यू 9 मीटर है, यानी कि ये वाली साइड 9 की हो गई। BC की वैल्यू 12 मीटर है, तो ये साइड 12 की हो गई है। CD की वैल्यू 5 दे रखी है, तो ये साइड 5 की हो गई, और AD की वैल्यू 8 मीटर दे रखी है। अब हमको बताना है कि इस वाले क्वाड्रिलेटरल का एरिया कितना होगा। तो हम क्या करेंगे, सबसे पहले तो हम इसमें एक डायगोनल क्रिएट कर लेंगे जो कि BD होगा। अब आप देख सकते हैं कि BDC एक राइट एंगल ट्रायंगल हो चुका है, तो BDC का एरिया हम डायरेक्ट निकाल सकते हैं किससे, half into base into height से। आप देख पा रहे हैं कि ये जो 5 है वो बेस हो जाएगा और 12 जो है वो हमारी हाइट हो जाएगी ट्रायंगल की।
तो हाफ इंटू फाइव इंटू ट्वेल्व, इससे हमारा एरिया कितना आ जाएगा, ये सिक्स टाइम कटेगा तो सिक्स फाइव जा थर्टी, यानी thirty metre square right angle triangle का एरिया इस वाले का आ चुका है। इसको हम फर्स्ट नाम दे देते हैं। अब हमको area of triangle A B D निकालना रहेगा। Area of triangle A B D निकालने के लिए या तो हमको उसका हाइट निकालना पड़ेगा, जो कि आप देख रहे हैं वो निकालना बहुत मुश्किल है। तो इसके अलावा हम क्या कर सकते हैं, अगर हमने साइड बी डी की वैल्यू फाइंड कर ली तो हमारे पास ए बी, ए डी और बी डी तीनों आ जाएंगे। और हमने पहले ही पढ़ चुका है कि अगर हमको तीन साइड ऑफ ट्रायंगल मालूम हो तो एरिया ऑफ ट्रायंगल हम heron's formula की मदद से निकाल सकते हैं। तो अब हम देखते हैं क्या हम बी डी की वैल्यू फाइंड कर सकते हैं। बिल्कुल कर सकते हैं। आप देखिए कि B D is the hypotenuse of this triangle. अब इस ट्रायंगल की हाइपोटेनियस अगर है तो इसमें हम पाइथागोरस लगा सकते हैं। हम बोलेंगे सी डी का स्क्वायर प्लस बी सी का square is equal to hypotenuse, यानी कि बी डी का स्क्वायर। सी डी की वैल्यू हमको मालूम है तो फाइव का स्क्वायर प्लस ट्वेल्व का स्क्वायर इक्वल टू बी डी का स्क्वायर। तो ये कितना हो गया, twenty five plus one forty four equal to B D का स्क्वायर। अब हम बोथ साइड रूट ले लेंगे तो यहाँ पर स्क्वायर से रूट कट जाएगा और यहाँ पर रूट आ जाएगा। तो बी डी की वैल्यू आप देख सकते हैं कितनी आ जाएगी, root under one sixty nine which is equal to thirteen. यहाँ से हमको समझ में आ गया कि बी डी की वैल्यू थर्टीन है। तो अब हम इस वाले ट्रायंगल का एरिया निकाल सकते हैं जो कि है ट्रायंगल नंबर टू। इसका एरिया कैसे आ जाएगा, तो हम पहले सेमी पेरीमीटर निकाल लेंगे, वो हो जाएगा eight plus thirteen plus nine by two. Thirteen और नाइन होता है ट्वेंटी टू और एट होता है thirty, thirty by two is fifteen metre हमारा सेमी पेरीमीटर आ गया। तो एरिया कैसे आ जाएगा, एरिया ऑफ सेकेंड ट्रायंगल वो कितना हो जाएगा, root under S into S minus A, यानी कि fifteen into fifteen minus A, A की जगह हम एट ले लेते हैं, फिफ्टीन माइनस बी, बी की जगह थर्टीन ले लेते हैं, और फिफ्टीन माइनस सी और सी की जगह हम ले लेंगे वैल्यू नाइन। अब इसको हम सॉल्व कर लेंगे, ये कितना आ जाएगा फिफ्टीन, फिफ्टीन में से अगर एट गए तो सेवन, और फिफ्टीन में से थर्टीन गए तो टू, और फिफ्टीन में से नाइन गए तो सिक्स। इसके हम फैक्टर कर लेंगे, सिक्स को लिख सकते हैं थ्री इंटू टू, और ये जो टू है वो वैसे का वैसे ही रहेगा, सेवन को सेवन ही लिखा रहने देंगे, और फिफ्टीन को लिख सकते हैं थ्री इंटू फाइव। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं इस तरीके से हमको थ्री का एक पेयर मिलता हुआ दिख रहा है, तो ये थ्री का एक पेयर है, और इसी तरीके से टू का भी एक पेयर है, तो जो पेयर होता है वो रूट के बाहर आ जाता है। तो इसकी वैल्यू कितनी आ जाएगी, एक थ्री बार आएगा, एक टू बार आएगा, और रूट के अंदर फाइव इंटू सेवन यानी कि थर्टी फाइव बचा रह जाएगा। तो आंसर कितना आ जाएगा, six root thirty five metre square. अब हमारे पास फर्स्ट ट्रायंगल का एरिया आ चुका है, सेकंड ट्रायंगल का एरिया आ चुका है, इन दोनों को हम प्लस कर देंगे तो हमारा ओवरऑल आंसर आ जाएगा, जो कि हो जाएगा thirty plus six root thirty five. तो ये अपना आंसर हो गया है। इस तरीके से क्वेश्चन नंबर वन हो गया है। अब हम बढ़ते हैं क्वेश्चन टू की तरफ।
क्वेश्चन नंबर टू में हमको दे रखा है कि एक क्वाड्रिलेटरल है ए बी सी डी, जिसमें ए बी थ्री सेंटीमीटर की दे रखी है। तो पहले हम ए बी बना लेते हैं, ये हमने ए बी बना ली जो कि थ्री सेंटीमीटर की है। और उसके बाद हमको बोल रहा है बी सी फोर सेंटीमीटर का है, तो ये हमने बी सी बना लिया, ये फोर सेंटीमीटर का हो गया। उसके बाद बोल रहा है कि सी डी फोर सेंटीमीटर का है, तो ये हमने सी डी बना लिया फोर सेंटीमीटर का, ये सी और ये डी। उसके बाद बोल रहा है कि D A is five centimetre, तो ये हमने डी ए बना लिया, ये है फाइव सेंटीमीटर। और एक और चीज दे रखी है ए सी, ए सी हमको दे रखा है फाइव सेंटीमीटर का, तो ये फाइव सेंटीमीटर का हो गया। अब हमको बताना है कि इसका एरिया कितना है। तो इसका एरिया आप इजीली फाइंड कर सकते हैं। आपको क्या करना है कि ये फर्स्ट ट्राइंगल हो गया और ये सेकंड ट्राइंगल हो गया, आपको दोनों ट्राइंगल्स की साइड मालूम है। आप सेमी पेरीमीटर निकालो एक बार फर्स्ट के लिए और दूसरी बार सेकंड के लिए, और दोनों में आप heron's formula लगा दो, इसमें भी और इसमें भी, और फिर आपका दोनों जो एरिया आएंगे उनको आप ऐड कर दोगे, उस तरीके से आपका आंसर आ जाएगा। तो क्वेश्चन नंबर टू आप इजीली खुद से कर सकते हैं, बस आपको heron's formula लगाना आना चाहिए। अब हम बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर थ्री की तरफ। क्वेश्चन नंबर थ्री में बोल रहा है कि राधा ने एक एरोप्लेन बनाया है जो कि उसने पेपर से बनाया है। अब हमको बताना है कि इस एरोप्लेन का टोटल एरिया कितना है जो कि पेपर से बनाया गया है। अब जैसा कि आप यहाँ पे देख पा रहे हो कि इस फिगर को पांच पार्ट्स में डिवाइड कर रखा है, जिसमें कि पार्ट वन, पार्ट फाइव और पार्ट फोर ट्रायंगल के शेप में है, पार्ट सेकंड रेक्टेंगल के शेप में है और पार्ट थ्री ट्रेपेजियम के शेप में। तो हमको इन पांचों पार्ट्स का एरिया निकालना पड़ेगा और इन सारे पार्ट्स को अगर हम एरिया निकाल के ऐड कर देंगे तो हमारा एरोप्लेन का एरिया आ जाएगा। तो सबसे पहले हम फर्स्ट वाले की बात करते हैं। आप यहाँ पे देख सकते हैं कि ये जो फिगर है वो इस लाइन के अबाउट सिमेट्रिकल है। सिमेट्रिकल का मतलब होता है कि जैसा लेफ्ट में रहेगा वैसा ही राइट में रहेगा। तो अगर ये साइड पाँच सेंटीमीटर की है तो ये साइड भी कितने की होगी, पाँच सेंटीमीटर की होगी बाय सिमेट्री। और आप देख सकते हैं कि सेकंड जो फिगर है वो एक रेक्टेंगल है और रेक्टेंगल की अपोजिट साइड्स बराबर रहती हैं। तो ये वन सेंटीमीटर का अगर है तो ये भी कितने का होगा, वन सेंटीमीटर का होगा। तो इसके लिए हम बोलेंगे कि जो फर्स्ट वाला ट्रायंगल है उसकी हमको तीनों साइड मालूम लग गई है, और तीनों साइड अगर मालूम लग गई है तो heron's formula की मदद से उसका एरिया इजीली निकाला जा सकता है। सबसे पहले हम सेमी पेरीमीटर निकाल लेंगे, वो हो जाएगा सम ऑफ ऑल साइड्स, यानी कि five plus five plus one upon two, और ये कितना आ गया है इलेवन बाय टू। तो अब हम एरिया ऑफ वन निकालने के लिए heron's formula में सारी वैल्यूज पुट कर देंगे, तो इलेवन बाय टू एस की वैल्यू आ जाएगी। फिर एस माइनस ए के लिए हम क्या करेंगे, eleven by two minus five, A को हमने फाइव ले लिया, बी को भी हम फाइव ले लेंगे क्योंकि दूसरी साइड भी फाइव है, और सी को हम ले लेंगे वन। तो यहाँ से ये वैल्यू कितनी आ जाएगी, root under इलेवन बाय टू। अब आप यहाँ पे देखो कि एलसीएम टू आएगा तो इलेवन माइनस यहाँ पे टू इंटू फाइव टेन हो जाएगा। तो इसके लिए हम डायरेक्ट यहाँ पे क्या लिखेंगे, इलेवन में से टेन गया तो वन बाय टू इधर से बचेगा, वन बाय टू इधर से बचेगा, और यहाँ से क्या बचेगा तो टू एलसीएम आएगा, इलेवन में से टू जाएगा तो नाइन बाय टू इधर से बच जाएगा। अब आप देखिए कि यहाँ पे हमारे पास दो पेयर बन गए हैं, एक तो ये पेयर बन गया और एक ये पेयर बन गया। तो रूट के बाहर कितना आ जाएगा, रूट के बाहर आ जाएगा टू इंटू टू, और नाइन का रूट होता है थ्री, इसके लिए थ्री भी बाहर आ गया और अंदर कितना बच गया इलेवन। अब रूट इलेवन की वैल्यू अप्रोक्सीमेटली 3.3 समथिंग होती है, तो ये वैल्यू कितनी आएगी three into three point three upon four, और इसको सॉल्व करोगे आप तो ये आ जाएगा 2.5 सेंटीमीटर स्क्वायर अप्रोक्सीमेटली। तो हम साथ में लिख देंगे दिस इज अप्रोक्स। इस तरीके से हमने फर्स्ट वाला निकाल लिया है, फर्स्ट वाले की वैल्यू ये आ गई है। अब हम बाकी के दो ट्रायंगल्स की वैल्यू भी निकाल लेते हैं। आप देखिए कि ये जो एंगल है यहाँ पे, ये एंगल है 90 डिग्री का, तो इस फिफ्थ वाले का एरिया कितना आ जाएगा, half into base into height. तो फिफ्थ वाले का एरिया आ गया हाफ इंटू बेस हम ले लेंगे 1.5 को और हाइट हम ले लेंगे 6 सेंटीमीटर को। तो ये वैल्यू कितनी आ जाएगी, ये इससे कटेगा थ्री टाइम्स, तो थ्री इंटू वन पॉइंट फाइव आ गया फोर पॉइंट फाइव सेंटीमीटर स्क्वायर। और ये आप देख रहे हैं कि फिफ्थ वाले की वैल्यू हमने निकाल ली है। और अभी अभी हमने बोला था कि ये जो फिगर है वो सिमेट्रिकल है, तो फिफ्थ वाला और फोर्थ वाला जो है वो सेम ट्रायंगल है, इसके लिए जो एरिया फिफ्थ का है वही एरिया फोर्थ का है। तो अब हमने तीन ट्रायंगल्स का एरिया फाइंड कर लिया है। रेक्टेंगल के एरिया की बात करते हैं तो वो हो जाएगा लेंथ इंटू ब्रेड्थ। लेंथ हमको दिख रही है 6.5 और ब्रेड्थ हमको दिख रही है 1 की, तो इसके लिए ये कितना आ गया 6.5 सेंटीमीटर स्क्वायर। तो हमने चार एरिया फाइंड कर लिए हैं। अब हमको ट्रेपेजियम के एरिया की बात करनी है। तो यहाँ पे मैंने आपके लिए ये वाला ट्रेपेजियम बड़ा करके बना दिया है। अब आप यहाँ पे देख सकते हैं कि ये साइड हमको वन सेंटीमीटर की दे रखी है और ये साइड हमको वन सेंटीमीटर की दे रखी है और ये साइड भी वन सेंटीमीटर की दे रखी है और नीचे वाली साइड जो है वो टू सेंटीमीटर की है। अब हम क्या करेंगे, हम इस वाले पॉइंट से यहाँ पे एक परपेंडिकुलर ड्रॉप कर देंगे। सेम इस तरीके से हम यहाँ पे भी एक परपेंडिकुलर ड्रॉप कर देंगे। तो आपको दिख रहा होगा कि ये जो फिगर है, अंदर वाला ये जो फिगर है वो एक रेक्टेंगल बन जाएगा। तो यहाँ पे ये वैल्यू कितने की आ जाएगी, वन सेंटीमीटर की। और क्योंकि ये फिगर सिमेट्रिकल है तो ये वैल्यू हम मान लेते हैं एक्स की है, तो ये भी कितने की होगी, एक्स की होगी। और ये पूरी वैल्यू कितने की है, टू सेंटीमीटर की दे रखी है हमको फिगर में। तो हम क्या बोलेंगे कि x plus one plus x should be equal to two. तो यहाँ से टू एक्स इक्वल टू कितना आ जाएगा, ये वन इधर चले जाएगा तो two minus one is one. तो एक्स की वैल्यू आ गई वन बाय टू।
अब ये वैल्यू हम इधर पुट कर देंगे तो ये वैल्यू वन बाई टू की है और ये एंगल 90 डिग्री का है। तो आप देख रहे हैं कि ये जो ट्राइंगल है वो एक राइट एंगल का ट्राइंगल आ चुका है। अब सबसे पहले तो आप ये समझिए कि आपको ट्रेपेजियम का अगर एरिया निकालना है तो वो होता है one by two into sum of parallel sides into height. अब यहाँ पे आप देखिए कि हाइट की वैल्यू हमको मालूम नहीं है इस वाले ट्रेपेजियम के लिए, और सम ऑफ पैरेलल साइड्स कितना आ जाएगा वन प्लस टू। तो ये हाइट हमको सबसे पहले फाइंड करनी पड़ेगी। उसके लिए हम क्या करेंगे, इस वाले ट्राइंगल में पाइथागोरस लगाएंगे। हमको ये वाली साइड मालूम है ये वन बाय टू की है और ये वाली साइड वन की है। तो पाइथागोरस क्या कहती है कि परपेंडिकुलर का स्क्वायर प्लस बेस का square is equal to hypotenuse का स्क्वायर। यहाँ पे हाइपोटेनियस वन के बराबर है तो वन का स्क्वायर हो गया, और बेस की वैल्यू अभी अभी हमने निकाली है तो वो है वन बाय टू का स्क्वायर, और परपेंडिकुलर का स्क्वायर हमको निकालना ही है तो उसको हम एच मान लेते हैं। तो h square plus one by two का स्क्वायर इक्वल टू वन स्क्वायर। तो यहाँ से एच स्क्वायर प्लस यहाँ पे वन बाय टू का स्क्वायर हो जाएगा वन बाय फोर, और वन बाय फोर दूसरी तरफ चले जाएगा तो यहाँ पे आएगा वन का square one minus one by four, और ये आप एलसीएम लेंगे तो फोर माइनस वन यानी कि यहाँ पे आ जाएगा थ्री बाय फोर। तो एच की वैल्यू कितनी आ जाएगी, root under three by four, और फोर का रूट होता है टू, इसके लिए वो बाहर आ जाएगा तो एच की वैल्यू आ गई रूट थ्री बाय टू। अब ये वैल्यू हम यहाँ पे पुट कर सकते हैं तो ये आ जाएगा one by two three into root three by two, तो ये कितना आ गया three root three by four, और रूट थ्री की वैल्यू होती है वन पॉइंट सेवन थ्री, तो उसको हम पुट कर देंगे और इसको सॉल्व करेंगे तो ये आ जाएगा वन पॉइंट थ्री सेंटीमीटर स्क्वायर। तो आप देख रहे हैं कि हमने पांचों एरिया निकाल लिए हैं। अब हमको क्या करना है, इनको ऐड करना है, तो हम इनको ऐड कर लेते हैं। तो इनको ऐड करने के लिए हम क्या लिखेंगे, टोटल एरिया कितना आ जाएगा, फर्स्ट वाला है हमारे पास 2.5, तो 2.5 प्लस सेकंड वाला हमारे पास है 6.5 प्लस थर्ड वाला हमारे पास है 1.3 प्लस फोर्थ वाला हमारे पास है 4.5 और फिफ्थ वाला भी हमारे पास 4.5 ही था। तो ये कितना हो गया 4.5, 4.5, 9, 9 और 6 इज फिफ्टीन, 15 और 2 17, 17.5, 18 और ये हो जाएगा 19.3। तो हमारा आंसर आ गया 19.3 सेंटीमीटर स्क्वायर। इस तरीके से क्वेश्चन नंबर थ्री हो चुका है। अब हम बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर फोर की तरफ। क्वेश्चन नंबर फोर में बोल रहा है कि हमारे पास एक ट्राइंगल है और एक पैरेललोग्राम है, दोनों का बेस सेम है और दोनों का एरिया भी सेम दे रखा है। अब आगे उसने बोला है कि जो ट्राइंगल है उसकी साइज है 26 सेंटीमीटर की, 28 सेंटीमीटर की और 30 सेंटीमीटर की, और जो पैरेललोग्राम है उसका बेस कितना दे रखा है 28 सेंटीमीटर का। हमको height of the parallelogram find करना।
तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, हम बोलेंगे कि इसका बेस 28 सेंटीमीटर का गिवन है तो ये हमने बना लिया, और इसका बेस भी 28 सेंटीमीटर का हो जाएगा क्योंकि क्वेश्चन में हमको सेम बेस दे रखा है। अब इसकी बाकी की साइड्स कौन सी हो जाएंगी, 26 सेंटीमीटर की और 30 सेंटीमीटर की। इसके बाद हम बोलेंगे कि हाइट ऑफ पैरेललोग्राम एच मान लेते हैं क्योंकि वो हमको फाइंड करनी है। तो क्या हो जाएगा, एरिया ऑफ पैरेललोग्राम होता है बेस इनटू हाइट, और वो किसके बराबर दे रखा है, एरिया ऑफ ट्रायंगल के बराबर। तो यहाँ से 28 into H is equal to area of triangle आ जाएगा। अब हम एरिया ऑफ ट्रायंगल अलग से फाइंड कर लेते हैं। तो एरिया ऑफ ट्रायंगल हम किस तरीके से निकालेंगे, बाय heron's formula. सबसे पहले हमको एस निकालना पड़ेगा। एस हो जाएगा सम ऑफ ऑल साइड्स, यानी कि 28 plus 30 plus 26 by 2। तो 20 और 30 50, 50 और 20 70, 78 और 6 84। तो ये वैल्यू आ जाएगी 84 बाय 2 और वो आ जाएगा 42 सेंटीमीटर। अब ये सारी वैल्यूज हम इस फॉर्मूले में पुट कर देंगे तो ये आ जाएगा 42 into forty two minus A, A को हम मान लेते हैं 30 और 42 माइनस बी यानी बी को हम मान लेंगे 26 और 42 माइनस सी, सी को हम बोल देते हैं 28। तो ये वैल्यू कितनी आ जाएगी, 42 इंटू 42 में से 30 गए तो 12, 42 में से 26 गए तो आ जाएगा 16 और 42 में से 28 गए तो आ जाएगा 14। अब इन सब के हम फैक्टर कर लेंगे। 42 को हम लिख सकते हैं 14 इंटू थ्री और 14 को लिख सकते हैं 2 इंटू सेवन, तो ये आ जाएगा 2 इंटू थ्री इंटू सेवन। 12 को हम लिख सकते हैं 2 इंटू टू इंटू थ्री और 16 को हम लिख सकते हैं 2 into two into two into two, क्योंकि 16 होता है 2 की पावर 4। और इसी तरीके से 14 को हम लिख सकते हैं 2 इंटू सेवन। अब आप यहाँ पे नोटिस कर सकते हैं कि हमारे पास 2 कितनी बार आ रहा है, 1 2 3 4 5 6 7 8। अगर 2 हमारे पास 8 बार आ रहा है तो वो रूट के बाहर कितनी बार आ जाएगा, 4 बार, क्योंकि 4 पेयर बनेंगे। तो यहाँ पे हम लिख देंगे 2 into two into two into two. और इसी तरीके से 3 कितनी बार आ रहा है, तो एक बार यहाँ पे, एक बार यहाँ पे, तो इसके लिए एक पेयर बन गया तो रूट के बाहर एक बार आ जाएगा। और 7 भी हमारे पास 2 बार हमको दिख रहा है तो वो भी एक बार बाहर आ जाएगा। तो ये सारी वैल्यू सॉल्व हो गई, इतनी आ गई है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ये एरिया ऑफ ट्रायंगल आ रहा है। अब इस वैल्यू को हम इधर पुट कर सकते हैं तो ये वैल्यू आ जाएगी two into two into two into two into three into seven. अब यहाँ से एच की वैल्यू कितनी आ जाएगी, तो एच इक्वल टू ये 28 जो है वो डिवाइड में चला जाएगा, तो 2 इंटू टू इंटू ये जो वैल्यू है वो 28 से डिवाइड हो जाएगी। और 28 को हम लिख सकते हैं 4 इंटू सेवन, तो आप देख सकते हैं 7 से 7 कट गया और यहाँ पे 4 से ये 2 टाइम्स ये कट जाएगा, तो आंसर कितना आ गया 2 into two into three, that is H equal to 12 centimetre. तो इस तरीके से क्वेश्चन नंबर 4 हो चुका है। अब हम बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 5 की तरफ। क्वेश्चन नंबर 5 में हमको बोल रहा है कि एक फील्ड है जो रोम्बस के शेप में है और बोल रहा है कि उसमें 18 काउस ग्रेस करती हैं तो उसमें आगे बोल रहा है कि जो रोम्बस है उसकी साइड जो है वो 30 मीटर की है और उसका लॉन्गर डायगोनल 48 मीटर का दे रखा है। हमको इसमें बताना है कि एक काउ के पास कितना एरिया मिलेगा ग्रेज करने के लिए। तो यानी कि हमको इस रोम्बस का एरिया फाइंड करना रहेगा। अब उसने हमसे बोला है कि जो रोम्बस की साइड है वो 30 मीटर की है, तो ये 30 की होगी, ये 30 की होगी, ये 30 की होगी और ये भी 30 की होगी। और उसने बोल रखा है कि ये 48 मीटर की डायगोनल है। अब हमको इसका एरिया फाइंड करना है, तो आपको दिख रहा होगा कि ऊपर वाला ट्रायंगल और नीचे वाला ट्रायंगल दोनों की साइड्स बराबर हैं, इसका मतलब दोनों का एरिया भी बराबर आने वाला है। तो हम area of triangle B C D find कर लेते हैं और उसी का एरिया जो आएगा वो ए बी डी के बराबर आएगा। तो यहाँ पर हम लिख देंगे कि area of triangle B C D is also equal to area of triangle A B D. तो अब हम area of triangle B C D find कर लेते हैं। सबसे पहले हमको सेमी पेरीमीटर निकालना रहेगा, तो वो कितना आ जाएगा, thirty plus thirty plus forty eight, यानी कि sum of all sides by two. तो ये वैल्यू कितनी आ जाएगी, आप देख रहे हैं thirty plus thirty sixty, sixty और forty eight hundred and eight, hundred and eight by two which is equal to fifty four. तो यहाँ से हमारे पास एस की वैल्यू कितनी आ गई, 54। अब हम इस वैल्यू को heron's formula में पुट कर देंगे, तो ये आ जाएगा एस यानी कि 54 और एस माइनस ए, तो ए हमने ले लिया है 30, तो 54 माइनस 30, बी की वैल्यू भी हम 30 ले लेते हैं क्योंकि दूसरी साइड भी 30 की है, और सी की वैल्यू हम ले लेते हैं 48। तो आप देख सकते हैं ये सब इतना आ गया है। अब यहाँ पे 54 तो 54 ही रहेगा, 54 में से 30 गया तो आएगा हमारे पास 24, और इधर से भी 24, और इधर से हमारे पास आ जाएगा 6। तो यहाँ से हम क्या लिख सकते हैं, आप देखो हम 54 को लिख सकते हैं 6 इंटू नाइन, ट्वेंटी फोर को लिख सकते हैं 6 इंटू फोर, और दूसरे वाले 24 को भी हम 6 इंटू फोर लिख लेंगे, और एक 6 हमारे पास यहाँ पे ये वाला था ही। तो आप देख रहे हो कि 6 हमारे पास कितनी बार आया, 1 2 3 4 बार आया, तो उसके लिए वो रूट से बाहर आ जाएगा कितनी बार, दो बार, तो 6 इंटू सिक्स रूट के बाहर आ गया। 9 का रूट होता है 3, इसके लिए यहाँ पे 3 आ गया, और 4 इंटू फोर का एक पेयर बनना है तो एक 4 भी बाहर आ जाएगा। तो ये सब वैल्यू इतनी आ गई, और ये सॉल्व होके कितना आ जाएगा, six into six is thirty six into twelve, और थर्टी सिक्स इंटू ट्वेल्व कितना हो जाएगा, तो ये हो जाएगा three sixty plus seventy two and that will be four thirty two metre square. तो ये तो आया एरिया ऑफ बी सी डी, और इसी को 2 से मल्टीप्लाई कर देंगे तो एरिया ऑफ रोम्बस आ जाएगा। तो हम यहाँ पे लिख देते हैं area of, area of A B C D is equal to 2 times four thirty two. अब उसने बोला था क्वेश्चन में कि टोटल 18 काउज हैं और एक काउ का ग्रेज करने का एरिया बताना है, तो हम बोलेंगे कि area for grazing for each cow वो कितना आ जाएगा, two into four thirty two upon eighteen, और ये आ गया नाइन टाइम्स, और इसको हम नाइन से काट देंगे तो ये कितना आ जाएगा, फोर नाइन ज़ार थर्टी सिक्स, और कितना बचा, और कितना बचा सेवन टू, यानी कि सेवेंटी टू बचेगा, और सेवेंटी टू बाई नाइन होता है एट टाइम्स। तो यहाँ से आप देख सकते हो कि फोर्टी एट मीटर स्क्वायर एक काउ को ग्रेस करने के लिए मिलेगा, विच इज our answer. तो इस तरीके से क्वेश्चन नंबर फाइव हो चुका है। अब हम बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स की तरफ। क्वेश्चन नंबर सिक्स मैं करके नहीं दिखा रहा हूं, मैं आपको बता देता हूं कि इसमें करना क्या है, आप खुद से कर सकते हो। क्वेश्चन नंबर सिक्स में बोल रहा है कि एक अम्ब्रेला है जिसको टेन ट्रायंगुलर पीसेस से बनाया जाता है, जो कि दो अलग अलग कलर्स में है, यानी कि एक कलर के कितने पीस हो जाएंगे हमारे पास, फाइव पीस हो जाएंगे एक कलर के, और दूसरे कलर के भी फाइव पीस हो जाएंगे। और जो ट्रायंगल का साइज है वो है ट्वेंटी, फिफ्टी और फिफ्टी। तो आपको क्या करना है कि आपको एरिया ऑफ ट्रायंगल फाइंड कर लेना है। अगर आपने एरिया ऑफ ट्रायंगल निकाल लिया तो आपके पास एक पीस का एरिया आ जाएगा, उसको फाइव से मल्टीप्लाई कर देंगे तो एक कलर का एरिया आ जाएगा, और जितना एक कलर का आएगा उतना ही दूसरे कलर का आएगा। तो इस तरीके से क्वेश्चन नंबर सिक्स इजीली हो जाएगा। अब हम बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर सेवन की तरफ। क्वेश्चन नंबर सेवन में बोल रहा है कि एक काइट है जो कि एक स्क्वायर और एक आइसोसेलेस ट्रायंगल से मिलके बनी है, ऐसा उसने हमको बता रखा है। और जो स्क्वायर है उसकी डायगोनल हमको दे रखी है थर्टी टू सेंटीमीटर की, और जो आइसोसेलेस ट्रायंगल है उसका बेस एट सेंटीमीटर का दिया हुआ है, और बाकी की जो दो साइड्स हैं वो सिक्स सेंटीमीटर ईच की दे रखी है। हमको बताना है कि ये जितने भी एरिया है, यानी कि ये जो एरिया वन है, यानी कि ये पूरा एरिया, और ये जो एरिया टू है और ये जो एरिया थ्री है, वो कितने वैल्यू के हैं। तो उसके लिए हम क्या करेंगे, सबसे पहले हमको गिवन है कि ये जो स्क्वायर है इसका डायगोनल थर्टी टू सेंटीमीटर का है, तो ये हमने इसकी वैल्यू देख ली। और आपको मालूम है कि स्क्वायर की एक दूसरे की साइड्स नाइन्टी डिग्री पे होती हैं, और हमने बोल दिया कि इसकी ये साइड ए सेंटीमीटर की है और ये साइड भी ए सेंटीमीटर की रहेगी, क्योंकि स्क्वायर की चारों साइड्स बराबर रहती है। तो अब हम क्या बोलेंगे कि ये जो ट्रायंगल आपको दिख रहा है वो एक राइट एंगल ट्रायंगल हो चुका है। अगर ये एक राइट एंगल ट्रायंगल है तो 90 डिग्री के सामने वाली साइड को हाइपोटेनियस बोला जाता है। तो यहाँ से हम क्या बोलेंगे कि पाइथागोरस थ्योरम के अकॉर्डिंग परपेंडिकुलर का स्क्वायर प्लस बेस का square is equal to hypotenuse का स्क्वायर विच इज थर्टी टू का स्क्वायर। तो यहाँ से टू ए स्क्वायर की वैल्यू कितनी आ गई, थर्टी टू स्क्वायर के बराबर आ गई। अब हम ए स्क्वायर के लिए सॉल्व करेंगे तो थर्टी टू इंटू थर्टी टू और ये जो टू है वो मल्टीप्लाई में है तो इधर जाके डिवाइड में आ जाएगा। तो ये कितना हो गया, सिक्सटीन टाइम्स ये कट गया। तो यहाँ से ए स्क्वायर की वैल्यू कितनी आ गई, सिक्सटीन इंटू थर्टी टू।
अब यहाँ से हम क्या लिख सकते हैं, 32 को हम लिख देंगे 16 इंटू टू और बोथ साइड हम रूट ले लेते हैं। तो जैसे ही हमने बोथ साइड रूट लिया तो ए स्क्वायर जो है, ये वाला जो स्क्वायर होता है वो रूट से कट जाएगा। तो यहाँ से ए की वैल्यू कितनी आ जाएगी, आप यहाँ पे देख रहे हैं एक पेयर 16 का बन गया तो वो रूट के बाहर आ जाएगा और ये कितना आ गया रूट टू। तो यहाँ से हमारे पास ए की वैल्यू आ गई है। अब आपको दिख रहा होगा कि ये जो ऊपर वाला एरिया है और ये जो नीचे वाला एरिया है वो पूरा का पूरा सेम है, यानी कि जो ऊपर वाला एरिया है और नीचे वाला एरिया है उनकी वैल्यू बराबर आने वाली है। तो अगर हमने ए निकाल लिया है तो हम क्या बोल सकते हैं कि एरिया ऑफ स्क्वायर कितना आने वाला है, साइड इंटू साइड, और साइड हमने अभी निकाल ही ली है, ये हमारी सिक्सटीन रूट टू, तो हमने यहाँ पे sixteen root two into sixteen root two का मल्टीप्लाई कर दिया, ये आ गया sixteen into sixteen into two. तो आप देख सकते हैं कि हम फर्स्ट वाले एरिया के लिए क्या लिख देंगे, first area is equal to area of square divided by two, क्योंकि ये एरिया ऑफ स्क्वायर का आधा है। तो यहाँ से ये कितना आ गया sixteen into sixteen into two upon two, तो टू से टू कट गया। और आपको दिख रहा होगा कि सेकंड एरिया और फर्स्ट एरिया भी बराबर है, तो यहाँ से हम क्या बोल देंगे कि second area is equal to first area, और ये सॉल्व होके कितना आ रहा है सिक्सटीन इंटू सिक्सटीन, यानी कि टू फिफ्टी सिक्स सेंटीमीटर स्क्वायर। तो अब हमको ये आइसोसेलेस ट्रायंगल का एरिया निकालना रहेगा। इसकी साइड हमको दे रखी है, ये सिक्स सेंटीमीटर की है और ये भी सिक्स सेंटीमीटर की है। तो हम heron's formula की मदद से पहले तो सेमी पेरीमीटर निकाल लेंगे, वो आ जाएगा six plus six plus eight upon two, और ये कितना हो जाएगा six plus six is twelve, twelve और एट ट्वेंटी, ट्वेंटी बाय टू, ये आ जाएगा टेन सेंटीमीटर। अब एरिया ऑफ ट्रायंगल निकालने के लिए क्या करेंगे, heron's formula लगाएंगे, तो रूट अंडर एस यानी कि टेन और टेन माइनस ए, तो हम उसको सिक्स ले लेते हैं, और बी को भी हम सिक्स ले लेते हैं, और सी को हम ले लेते हैं एट, तो टेन माइनस एट यहाँ पे हमने लगा दिया। ये आ गया टेन रूट के अंदर, और ये आ जाएगा टेन माइनस सिक्स इज फोर, और ये भी फोर और ये टू, तो ये कितना आ जाएगा टेन को हम लोग लिख सकते हैं टू इंटू फाइव, और ये four into four into two. अब आपको दिख रहा होगा कि टू का ये पेयर बन गया है और फोर का ये पेयर बन गया है, तो जो पेयर बनता है वो रूट के बाहर आ जाता है, तो ये कितना आ जाएगा टू एक बार आएगा बाहर और फोर एक बार बाहर आएगा, और रूट के अंदर जो फाइव है वो रह जाएगा। तो इसके लिए ये एरिया कितना आ गया eight root five centimetre square. तो अब आप देख रहे हैं कि हमने थर्ड वाला एरिया यही निकाल दिया है, फर्स्ट और सेकंड हम यहाँ पे निकाल चुके हैं। तो इस तरीके से क्वेश्चन नंबर सेवन हो चुका है। अब हम बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर एट की तरफ। क्वेश्चन नंबर एट में उसने बोला है कि एक फ्लोरल डिजाइन लगा हुआ है किसी फ्लोर पे जिसमें सिक्सटीन टाइल्स लगी हुई है ट्रायंगुलर शेप की। अब आगे उसने बोला है कि जो ट्रायंगल का डायमेंशन है वो नाइन सेंटीमीटर, ट्वेंटी एट सेंटीमीटर और थर्टी फाइव सेंटीमीटर। तो इसमें आपको क्या करना पड़ेगा, आप किसी भी एक टाइल का एरिया निकाल लो, तो आप क्या करोगे, एरिया ऑफ वन टाइल निकाल लेना।
तो वो आप heron's formula की मदद से इजीली निकाल सकते हैं। उसके बाद आपको क्या करना रहेगा कि आप इस एरिया को मल्टीप्लाई बाय 16 कर देना और जो एरिया आएगा उसको आप कॉस्ट से मल्टीप्लाई कर दोगे तो आपका टोटल कॉस्ट निकल आएगा। तो इस तरीके से क्वेश्चन नंबर एट आप इजीली खुद से ट्राई कर सकते हो, इसमें कुछ भी बताने जैसा नहीं है, इसके लिए ये आपको मैं खुद से करने के लिए दे रहा हूं। अब हम बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर नाइन की तरफ। क्वेश्चन नंबर नाइन एक बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, ये आपको आना चाहिए। तो इसमें बोल रहा है कि एक ट्रेपेजियम है जिसकी पैरेलल साइड्स 25 मीटर और 10 मीटर की दे रखी है। तो हम बोल देंगे ये साइड 10 मीटर की है और ये साइड 25 मीटर की है। इसमें आगे उसने बोला है कि जो नॉन पैरेलल साइड्स हैं वो 14 मीटर की हैं और 13 मीटर की हैं। तो हमको क्या करना है कि हमको एरिया फाइंड करना है इस पूरी फील्ड का। तो इसके लिए हम क्या कर सकते हैं, सबसे पहले तो हमको क्या करना पड़ेगा कि हम एक पैरेलल लाइन ड्रॉ कर देंगे जो कि 13 मीटर की होगी, क्योंकि आप देख रहे हो कि ट्रेपेजियम में एक साइड आमने सामने वाली तो पैरेलल होती ही है और हमने ये वाली साइड इसके पैरेलल ड्रॉ कर दी है, तो ये भी कितने की हो जाएगी 13 मीटर की, क्योंकि ये जो पूरा फिगर है वो एक पैरेललोग्राम बन जाएगा क्योंकि आमने सामने की साइड्स पैरेलल है। तो इसके लिए हम क्या बोल देंगे कि दिस इज ऑल्सो 13 मीटर। अब आपको दिख रहा होगा कि अगर ये 13 मीटर की है और ये 10 मीटर की है तो ये वाली भी 10 मीटर की होगी, और ये अगर 10 मीटर की है, ये पूरी 25 मीटर की थी, तो ये वाली कितने की हो जाएगी, 15 मीटर की हो जाएगी। तो यहाँ से आपको एक चीज़ समझ में आ रही होगी कि हम इस वाले ट्रायंगल का एरिया इजीली निकाल सकते हैं। तो हम इसको फर्स्ट नाम दे देते हैं और इसको सेकंड नाम दे देते हैं। सेकंड वाला हो गया पैरेललोग्राम और फर्स्ट वाला हो गया हमारे पास एक ट्रायंगल। तो हम क्या बोलेंगे कि एरिया ऑफ फर्स्ट यानी कि इस वाले ट्रायंगल का एरिया हम निकाल सकते हैं heron's formula से। heron's formula की मदद से हम पहले सेमी पेरीमीटर निकालेंगे, वो आ जाएगा 13 प्लस 14 प्लस 15 बाय 2 और ये कितना हो जाएगा 13 प्लस 14 27 और 5 32 42 बाय 2, यानी कि ये आ जाएगा 21 मीटर। तो एरिया ऑफ ट्रायंगल कैसे निकलेगा, रूट अंडर एस यानी कि 21, एस माइनस ए यानी कि 21 माइनस 14 और एस माइनस बी यानी कि 21 माइनस 13 और एस माइनस सी यानी कि 21 माइनस 15। अब इस वैल्यू को हम सॉल्व कर लेंगे, ये आ जाएगा रूट अंडर ट्वेंटी वन और ये कितना आ जाएगा 7 और ये कितना आ जाएगा 8 और ये कितना आ जाएगा 6। तो यहाँ से हम क्या कर सकते हैं, 21 को ब्रेक कर देंगे, वो हो जाएगा 3 इंटू सेवन और एक सेवन यहाँ पे पहले से ही है। 8 को हम लिख सकते हैं 2 इंटू टू इंटू टू और 6 को लिख सकते हैं 2 इंटू थ्री। तो आप देख रहे हो कि 2 चार बार आ रहा है तो इसलिए वो रूट के बाहर दो बार आ जाएगा। 3 का एक पेयर आपको दिख गया तो 3 एक बार बाहर आ जाएगा और 7 भी एक बार आ गया तो ये 7 एक बार बाहर आ जाएगा। तो एरिया ऑफ ट्रायंगल कितना आ रहा है, two into two four three are twelve, twelve seven या एट्टी फोर मीटर स्क्वायर। अब ये एरिया ऑफ ट्रायंगल आ चुका है। एरिया ऑफ पैरेललोग्राम निकालने का formula क्या होता है? एरिया ऑफ पैरेललोग्राम होता है बेस इनटू हाइट। अब यहाँ पे आप देख रहे हैं कि बेस तो हमारे पास ये 10 है, बट हाइट हमको नहीं मालूम, तो हाइट निकालने के लिए हम एरिया ऑफ ट्रायंगल का इस्तेमाल करने वाले हैं। तो हम क्या बोलेंगे कि एरिया ऑफ ट्रायंगल हमारे पास आ चुका है, तो half into base into height area of triangle के बराबर होता है, और वो कितना आ गया 84। तो हम बोल देंगे हाफ इंटू बेस आप देख रहे हैं 15 है, तो ये 15 रख दिया, और हाइट हम एच मान के सॉल्व कर लेते हैं, और ये कितना आ गया 84 के बराबर। तो यहाँ से हम सॉल्व कर देंगे तो एच की वैल्यू कितनी आ जाएगी, ये 2 डिवाइड में है उधर मल्टीप्लाई में जाएगा और 15 डिवाइड में आ जाएगा। तो एच की वैल्यू कितनी आ चुकी है, ये कट जाएगा 3 से, तो थ्री टू ज़ार सिक्स और ट्वेंटी फोर, तो थ्री एट ज़ार ट्वेंटी फोर और ये आ जाएगा 5। तो यहाँ पे कितना आ गया हमारे पास ट्वेंटी एट इंटू टू यानी कि फिफ्टी सिक्स बाय फाइव, और ये कितना आ गया इलेवन पॉइंट टू सेंटीमीटर। तो इस तरीके से हमने हाइट निकाल ली है। और अब आप देख रहे हैं कि ये जो हाइट है वो ट्रायंगल और पैरेललोग्राम की सेम हाइट है, तो इसलिए हम इसको डायरेक्ट इस्तेमाल कर लेंगे इस वाले जगह पे। तो बेस ऑफ पैरेललोग्राम कितना है हमको दिख रहा है, ये बेस ऑफ पैरेललोग्राम है 10 मीटर, और हाइट ऑफ पैरेललोग्राम अभी हमने निकाल रखी है ये 11.2 है, तो 11.2 इसमें मल्टीप्लाई कर दिया तो ये आ गया 112 मीटर स्क्वायर। तो एरिया ऑफ ट्रेपेजियम कितना आ गया, तो ये हमारा सेकंड एरिया है जिसको हमने यहाँ पे नाम दे रखा है, और ये हमारा फर्स्ट एरिया था। तो area of trapezium will be 1 plus 2, और ये कितना हो गया 84 प्लस 112, और ये कितना आ गया 84 प्लस 112 is 196 metre square. तो इस तरीके से क्वेश्चन नंबर 9 हो चुका है, जो कि एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था, और ये क्वेश्चन आपको अच्छी तरीके से आना चाहिए। और ये exercise 12.2 कंप्लीट है।
तो वीडियो कैसा लगा आप comment करके ज़रूर बताना। अगर आपको वीडियो से कुछ सीखने मिला है तो आप वीडियो को लाइक कर देना और इसी तरीके के वीडियोस देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए।
आपको अगर कोई डाउट आता है या आपको मेरे से कुछ बात करनी है तो आप मेरे को इंस्टाग्राम पर मैसेज कर सकते हैं, जो लिंक है वो डिस्क्रिप्शन में है। वीडियो को अपने दोस्तों के साथ share ज़रूर करिएगा, जिससे कि उनको भी अच्छी तरीके से मैथ्स समझ में आ जाए। अब हम मिलेंगे अगले वीडियो में, जब तक के लिए बाय बाय।